गुड इवनिंग, सभी गुड इवनिंग, देखते हैं हम लोग आज स्टार्ट कर रहे हैं, आज से आप लोग JPSC का एक्जाम बहुत नजदीक है, उम्मीद करता हूं मैं आप लोग को छोटनापूर टेनिसी एक्ट बताऊंगा, तो इससे कोशन्स इससे बाहर नहीं आना च चाहिए, तो इससे आपको कमर भी हो जाएगा सारे कोशन्स, ठीक है, स्टार्ट करें, छोटनापूर टेनिसी एक्ट, छोटनापूर कास्तकारी अदिनियम, कब बनाई है, 1908 में बना, ठीक है, इस एक्ट के बारे में कुछ बेसिक बाते उससे पहले क्या हुआ, क्यों बना इसका उद्देश किया था, यह सिर्चिज हम लोग इस पर चर्चा करेंगे, साथ ही कोसिस करेंगे कि आपको समझ में आए, क्योंकि इस एक्ट का मैंने देखा है कि बहुत सारे जो टर्म से, जो किदाभी बाते हैं बहुत टॉफ, गुड इबनिंग, सभी गुड इस एक्ट के बारे में हम लोग एक बार देखें कि एक्ट यह क्यों बना है, इसके पीछे क्या कारण था, तो चुकि यह एक लाइड रिफॉर्म एक्ट है, कि इस कोई भी एक्ट में हिंदी बहुत टॉफ होता है, और किताबों में जो हिंदी देता है, वो क्या है कि इंग्लीज को पूरा का पूरा इंटरनेट से ट्रांसलिट कर देता है, इंटरनेट से ट्रांसलिट करने पर जो टर्म से बहुत टॉफ हो याते हैं तो कोशिस यह करें आप सभी लोग को इंगलीज में भी आपको समझ में आ जाए मैं कुसिस करूं हिंदी थोड़ा सा रियली बहुत टप पड़ेगा तो यह एक भूमी सुधार कानून है जो पूरी तरह भूमी से जुड़ा हुआ है इस एक्ट के आने की पीछे क्या वजा है वो हम लोग द जानते हैं उन गुरान विद्रोव कब हुआ था तो यह 1895 से लेकर 1900 में मुंडा विद्रोव हुआ खिक है तो इस मुंडा विद्रोव के हम सब जानते हैं इसके अगवाई कौन थे बिरसा भगवान इसके अगवाई थे उनके नित्रुत्य में यह विद्रोव हुआ था इस इस विद्रो का मुलत देश था कि जो एनेस्टल जो पैत्रिक संपत्ती है पैत्रिक भू है जमीन है वो उने वापस लोटा दिया जाए इस विद्रो के जो इंपक्ट है जो सेक्वेंसे परिणाम है उस परिणाम में या एक्ट भी है C&T एक्ट इसका परिणाम माना जाता है C&T एक्ट को बनाने में कुछ लोगों की मुख्य भूमिका है तो देखते हैं कि इसकी मुख्य भूमिका किसकी है तो ये एक्ट बना है इसमें बहुत फेमस रैक्टिव थे उनकी बहुत बड़ी रोल है जॉन बैप्टिष्ट हॉफ्में जॉन बैप्टिष्ट हॉफ्में ये जर्मनी के रहने वाले जुसी एक फादर थे इन्होंने मैक्सिमम टाइम अपना जो है वो यहालकंड में इस्पेंड किया है या इनका जीवन काल था अठाव संतावन से उनिस्सो अठाइस तो इन्होंने ये खास कर खूटी और उसके आस पास के छित्रों में इन्होंने जंध्यातियों के उत्थान के लिए काफी काम किया है तो इन्हें माना जाता है कि इन्होंने ही इनको हेल्प करने के लिए और भी कुछ अंग्रेश थे जैसे मिश्टर थे मिश्टर थे इन लोगोंने इसको हेल्प किया इसी व्यक्ति को बाना जाता है कि इन्होंने 1903 में इन्होंने इस पुरे एक्ट का ड्राप तियार किया था जिसको हम लोग ब्लूप्रिंट भी करते हैं तो इन्होंने ही तियार किया इसे लिए छोटनापू डेनिंसी एक्ट के फादर किसे बोलते हैं बैप्टिश्ट महोदे को इसका फादर बोलते हैं ठीक है उसको सयोग करने वाले ये लोगे 1903 में ही इसका ड्राप तियार हुआ बट ये बना लागो का हुआ 1908 में ये पुरी तरह लागो हुआ है ठीक है 1908 में जब ये बना है इस समय भारत के इस समय इस बात की समय ड्राप्टिंग के समय भारत के गवर्नर जेनल वायसराय कौन थे पुटा फ़र्ट लिखके बताईए आप सभी लो इस समय इस समय जब ये ड्राप्ट तयार हुआ इस समय भारत के गवर्नर जेनल वायसराय कौन थे वो हम लोग देखेंगे ठीक है तू यह लागू कब हुई ठीक है यह लागू हुई है 11 नौंबर 1908 को यह लागू हुआ इनेक्ट कब हुआ 11 नौंबर 1908 को यह इनेक्ट हुआ ठीक है लौड मिंटो इसमें का था भाई लौड करजन ठीक है इसमें कौन थे लौड करजन 1899 से 1905 लौड करजन का प्रियर्ड है जब यह लागू हुआ इसको लागू को करने वाले कौन थे तो लागू को करने वाले लौड मिंटो थे लौड मिंटो ने इसे लागू किया है ठीक है इनके समय यह लागू हुआ इंडियन कॉंसील आक्ट पर उस कॉंसील आक्ट के जो सिक्षन 5 थे इसे के तहत इसे लागू किया गया कि इंडियन कॉंसील आक्ट अठासो बन बे के सिक्षन 5 के तहत इसे लागू किया गया कब लागू किया है यह हम लोगों को द्यान देना है ठीक है इस एक्ट की अगर उन्हों बात करें तो इसे मेगन काटा भी कहा जाता इसका मेगन काटा कहा जाता इसे जन्जातियों का मेगन काटा अधिवाशी का मेगन काटा भी कहा जाता मेंगनकाटा क्या होता है अगर आपको देखना है तो पॉलिटी का फंडामेंटल राइट्स का मेरा वीडियो अलड़ी अपलोड है आप उसे मेंगनकाटा की इतिहास देख सकते हैं जब भी कोई अधिकार वाली बात होती है चार्टर ऑफ राइट्स की बात होती है उसे मेंगनकाटा काते हैं जैसे भारत में सिक्षा का मेंगनकाटा कौन है फटा फट लिखकर मुझे आप बताईगे तो यह हम लोगों को मुखे कुछ चीजें हैं इससे ध्यार रखना है इसी संबंदित कुछ बाते हैं इतना क्लियर हुआ इसके आगे हम लोग देखेंगे और भी बाते हैं इसको देखते हैं एक बार सिंटी में जब यह लागू हुआ है सिंटी वास्तों में बेंगॉल एक्ट है शिक्स और मैंटेनर्ट सिस के तहत यह लागू हुआ है जब यह लागू हुआ है तो कहां लागू हुआ है तो यह चार कमिस्टनरी चार पर मंडल में लागू हुआ है लिए पाँच्वा पर मंडल कौन नहीं है तो अमने पर चुके हैं तो संथाल पर्गना में यह लागू नहीं हुआ क्यों कि संथाल पर पर मंडल में लागू नहीं हुआ है क्लियर रहिए चार परमंडल में और जब यह लागू हुआ उस समय सराय केला और खरसावा सराय केला और खरसावा में यह लागू नहीं हुआ था क्यों नहीं हुआ था इनका जो है वो 1981 में अलग से एक आक्ट बना सराय किला खर्सा हूआ amendment laws है यह अलग से बनाय है सराकिला इसमें कब लाख उसराकिला में सीएंटी कब से लगो हुई उनिस्ट एक आउन में लाखु हुई मरतमान में एचार परमंडन और अठारा जीला में शामिल है तो चावेश जिलो में अठारा जीला में ये लाखु है कितने जिलों में नहीं है, छे जिला में नहीं है, क्योंकि उन छे जिलों में स्प्रिटी, संथाल, प्रगना टेरंसी, एक्ट लाहु है, और यह हम दो उसको पढ़ चुके हैं, ठीक है? तो यह द्यार रखना है, इस इसमेंपोर्टिन बात है, अब यह जो है, यह मेंडली, कुछ और चीज़ें हैं, एक अमेंडमेंट हुआ था, 66, कॉंसिशनल अमेंडमेंड, 66, समिधांग संसुधन, 1990, इसके द्यारा क्या हुआ, कि इसे, नौवी सेडूल, नौवी अनसुची म शामिड कर लिया गया, नौवी अनसुची में इस एक्ट की कई धाराओं, कई सेक्संस को इसमें शामिड कर लिया गया, इस सुची में डाल दिया गया, तो नौवी अनसुची में क्या है, लाइन रिफॉर्म, भूमी सुधार से संबंदित, या किसी भी चीज़ों को अगर पर नियाय पालिका से बचाना है, तो उसे डाल दिया आता है कि इसमे नोविय अनुसुची में, क्योंकि नोविय अनुसुची को ने पुनर विलक़न में न्याय पालिका नॉमली नहीं देखती है, ठेक है, तो इसके कुछ धाराओं को इसमें डाल दिया गया, चाया 46 हो, 47, 48 48A जितने सेक्शन में लिख रहा हूं यह सब आपके एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टेंट है इन सेक्शन को ध्यार रखना है यह सबी धाराएं जो है वो किस अनुसुची में अनुसुची 9 में डाल दिया गया तो किस समिधान संसुधन के तहट छुटनाकपू टैनेंसी एक्ट को समिधानिक दर्जा प्राप्त हुआ constitutional status प्राप्त हुआ तो शिया सेट में समिधान संसुधन के तहट इसे constitutional status प्राप्त हुआ जो C&T सम्मंदित facts है उसके बारे में अब देखते हैं हम लोग कि C&T में कुभी ये एक law है C&T Act है इसमें कितने अनुसुचिया है इसमें कितने schedule है C&T में दो schedule है इसमें कितनी chapter कितने है तो इसमें 19 chapter है 19 अध्या है और कितने sections धारा हैं कितने हैं इसमें 271 धारा है निचरली बहुत ज़्यादा है SPT की तुलना में तो बहुत ज़्यादा है SPT में हम लोगों ने 72 धारा लगभग कुड़ा पढ़ लिया था यहां 72 नहीं 271 वहां कितने अध्याय थे 9 और यहां 9 नहीं 19 अध्याय है 19 चेप्टर तो आपके examination point view से सारा section आपको पढ़ना आवश्चक नहीं है मैं बता दूँगा कौन कौन sections आपको पढ़ना है मैं पढ़ा भी दूगा यसलिए उसके ने घबडाना नहीं तो दो schedule है दोनों schedule में A और B SPT में भी दो अनसूचियां थी यहां भी दो अनसूचियां है दोनों अभी repeal कर दिया गया है समाप्त कर दिया गया है इन दोनों में क्या है act था कुछ पुरू के अधनियम act थे उस act को इसमें समाप्त कर दिया गया है तो ये अभी नहीं है, आपको इन चेप्टर वाइज हम लोग शुरू करेंगे, पहले एक कहानी, पीछे का बैग्राउंड आप सभी लोग उमेद करता हूँ, आप पढ़ दिजेगा, ठीक है, कैसे भारत में दिवानी प्रंपरा सुरू हुई, कैसे विद्रो हुआ, और विर मैं कॉंसेट पर जोड़ दूँगा, स्पेसिल अब लोग कॉंटेप्स, चली, स्टार्ट करते हैं कहानी, ताकि आपको समझ में आ जाए क्या चीजिए, पैला वर्ड है टेनेंसी, जिसका हिंदी होता है कास्त कारी, ठीक है, अगर ये वर्ड है टेनेंसी, तो एक और टेनिल, वैसे ही मिलता जूलता, एक और शब्द आ गया टेनेंट, नेक्स्ट, एक और वर्ड आ गया, टेनूर होल्डर, ये सभी जो वर्ड है, देखी, कॉमन लग रहा है, मिलता जूलता है, सभी को यहां समयना है, बाकी जो फाक्च्चूर बाते हो गई, यहां से ध्यान स्मझें, Tenancy, Tenure, Tenure का Hindi, Hindi छोड़ी मुश्किल होगी, यह तो हो गया, भू, धारक, ठीक है? Tenent हो गया, कास्तकार, कास्तकार, यह हो गया, भू, धारक, ठीक है? Tenure का कास्त होगा शायद, कास्त, मैं करा रहा हूं, कोसिस करें, इंगलीज को समझने का बहुत आसान है इसा मिला हुआ आपस में अब इस पूरे सिस्टम को द्यान से देखें इन सभी के सेंटर में क्या है सेंटर में है लैंड लैंड तो कोई लैंड है माना जाए कि टेन्यूर होल्डर के पास कोई लैंड इस लैंड पर उसने एक टिनेंट एक किरादार रखा है ठीक है एक लैंड है या एक मकान मान ले उस पर एक किरादार रखा है टेन्यूर क्या हुआ इसका वा अधिकार इसका वा अधिकार टेन्यूर कहनाता वा अधिकार जिसके तहट ये किसी किरादार को अपने जमीन या अपने मकान पर रखता है टेन्यूर क्या है एक अधिकार है जिस अधिकार के तहट वा किसी टेनेंट को अपने मकान या जमीन पर रखा है ध्यान र ठ्रांसपर हो सकता है क्या यह यह ट्रांसपर हो सकता है ऐसे अरपों देख सकता है मैं कि टेनेंट क्या हुआ ये अब टेनेंट का मिनीं क्या है टेनेंट हुआ है जो इस जमीन पर रेंड देता हूँ जिसको उम्हें करते हैं लगान देता हूँ ठीक है ये लगान किसको देगा टेनियर होलर को देगा भाई हमने मकान किराया पर दिया है तो किरदार तुम हो तो किराया मुझे न दोगे तो किराया का जो भाड़ा है किराया है वो मुझे दोगे ठीक है तो ये किराया मुझे देता है अब ये जो बंदा है वो किराया जो टैक्स जो रेविन्यू है जो लैंड रेविन्यू हो ये किसे जाकर देगा ठीक है तो हम ल जाकर हम लोग जमा करते हैं इसी राज सरकार को अभी हम लोग कहेंगे लैंड लॉड हम लोगों ने स्टिर्टी एक्ट में भी पढ़ा था कि बिहार लैंड रिफॉर्म एक्ट नाइंटीन फिप्टी 1950 के तर लैंड लॉड किसे माना गिया है तो सियो को अंचल अधिकारी को लैंड लॉड माना गिया है यहां भी लैंड लॉड कौन है स्टेट ऑफ गौर्मेंट लैंड लॉड है रिवेन्यू अधिकारी लैंड लॉड है सियो सा लैंड लॉड है तो यहां लैंड लॉड सरकार को मानना है यह बनी थी जब उस समय लैंड लॉड जमिंदार और कास् वसकार होगा टेनेंट होगा लेकिन अब क्या हुआ कि जमिंदारी जब खत्म हो गई तो यह वर्तमान में क्या है क्या है लिफ यहाँ पर हम लूढ़ूर्ड की उसकार वड्यूज करें, यह आपको समझ माइए तो एक टेन्यूर होल्डर है जिसके पास कुछ क्या है लैंड ह इस लैंड पर उसने कुछ किरादार रखा है, इस लैंड पर किरादार रखना और इससे किराया वसूल करना इस अधिकार को टेनियूर करते हैं, तो टेनियूर एक परकार का अधिकार है, किसका अधिकार है, क्या अधिकार इसमें, तो लगान वसूल करने का अधिकार है, या लगान ये इसको देता है, ये किसको देगा, इसको देगा, ये लगान किसको देगा, इसको देगा, ठीक है, अब ये टेनेंट, रहियत हो सकता है, रहियत हो सकता है, रहियत को टेनेंट भी करते हैं, ठीक है, रहियत मैं आपको पढ़ाऊंगा अगे, अब इसको ध्यां से हुआ कि इस पूरे सिस्टम को टेनेंसी करते हैं कि किसी जमीन जमीन पर खेती करना जमीन पर काम करना उस जमीन के उस लैंड के बद्रे में लगान देना वा लगान सरकार तक पहुचना इस पूरे सिस्टम को टेनेंसी करते हैं यह पूरे छोटनाकप seconds में लागू हुआ यह पूरा सिष्टं इससे लिए इसका नाम है छोटना खू टेनसी एक्ट आई होब इस दर्म को आपको समझ में आया हो करा यह tenure holder पहले के काल में जमिंदार होते थे बड़े बड़े जमिंदार लैंडलॉड होते थे छोटे छोटे जमिंदारों के पास tenure holder होते हैं यह tenure holder जो है आज की डेट में इन जमिंदारों के जो封saj है जिसे हम लोग under tenure holder करते हैं तो उनके जो वंसaj आज भी चले आ रहा हैं वो भी tenure holder में ही शामिल होऊगे ठीक है आप तो जमिंदार रहे हैं लिए बड़े उनके वंसaj चले आ यह उमिद करता हूँ, आपको इतनी चीजें समझ में आए होगी. ठीक है? TENER जो है TENER Holder, वो अपना LAND पर خود भी cultivate कर सकता है, खेती कर सकता है, करवा सकता है, अपना LAND को कई TENER उसमें बसा सकता है, और उनसे किराय ले सकता है, लगान ले सकता है, और सारा लगान को collect करके L को देगा यह टेनूर होल्डर है आपको और एजी समझ में आएगा जब आम लोग आगे बढ़ूँगा इसको देखते हैं आगे कुछ और चीज़े हैं हम लोग समय लेगा प्रयास करते हैं रहियत को देखे रहियत ठीक है बोलचार में रहियत किसान जिसको अमने बोलते है रहियत रहियत तब तक रहियत नहीं है जब तक वो या तो टेन्यूर होल्डर के अंडर में या प्रोप्राइटर सरकार प्रोप्राइटर के अंडर में या फिर खूट कटीदार के अंडर में है इसका रहियत रहियत इनका भी रहियत उसकता है उसके पास प्रोप्राइटर से भी जमीन मिला हुआ है या मुंडारी खूट कटी दार से भी उसे जमीन प्राप्त हुआ है अब आपके लिए ये शब्द आया खूट कटी ये कटी दार तो हम लोग आज इतना पढ़ेंगे उसमें हम लोग जो लायन पढ़ेंगे उसमें हम लोग मुकुरूप से पढ़ेंगे खूट कटी दार है खूट कटी देखते हैं क्या है खूट कटी या गोई है खूट कटी क्या है तो आई अशोप जानते हूँगे आपको कोई ऐसा स्थान था जहां पर पहले क्या था जंगल तो कोई ऐसा जगह जहां जंगल ही जंगल था चारो तरप विरिक्ष लगे हुए थे कुछ लोग आएं और कुछ लोगों ने इस विरिष को काट दिया काटने के बाद ये विरिष को लोगों ने मैदान का रूप दे दिया और यहां वे लोग क्या करने लगे खेती करने लगे खेती करने लगे तो जंगल को साप करके उन्होंने खेती सरूप किया एक पुरा ग्राम गौण बस आया है, ज़िके? गौण बस आया है, TNC तो मैंने कहा पुरा सिच्टम है ने ये पूरी सिच्टम जो मैंने बताया था, वो TNC, tenant person, स्वेक्ती, किरदार, ज़िके? मैंने मकान, मेरा मकान है, मैंने मकान में किरदार रखा है, उस किरदार ने किर किराया दिया, मैं किराया लिया, तो मैंने मकान रखा है, तो मेरा अधिकार है, अधिकार में क्या है, एक मकान हुआ, मैंने उस मकान में किरदार रखा है, ये मेरा अधिकार है कि मैंने उस किरदार को रखा है, उस किरदार से क्या वसूल किया, किराया वसूल किया, और उस किर साय का कुछ हिंसा कहा दिया सरकार को दिया यह जो बता रहा हो सारा सिस्टम इसी को टिनेंसी करता हुए खूटकटी में देखिए ठीक है तो कुछ लोग आए और जंगल था जंगल को काटे उन्हों जंगल काटने के बाद उसे खेत का रूप दिया और एक पुरा ग्राउं ग हुआ है तो इसे कहाएंगे मुंडारी खूटकटी मुंडारी खूटकटी ऐस यह कह सकते हैं कि पूरे गाउं का यह प्रवर्तक स्टाडर है जिसने काउं किया हम लोग ने एस्पीटी में पढ़ा था मोल रहियत ध्याना रहा होगा मोल रहियत आपको इस पीटी में उसी परकार जिस परकार मूल रत में रहीत में मूल पढ़ाता कि वो लोग आए और पुरा गाओं पुरा छेतर को बसाया मूल रहीत लोगों ने वो उस गाओं के फॉंडर थे स्टार्टर थे परवर्तक थे वैसे ही मुंडारी खूट कटी तो ये कौन होंगे इन्होंने पुरे गाओं को बसाया है ठीक है तो इस गाओं को जिसको बसाया या खूट कटी या भूयर भी करते हैं भूयर जो है ये कन्फिजम में नहीं रहना है कि भूयर जो है ये उराओं के लिए ही है भूयर उराओं के साथ साथ मुंडा में भी है राची में ऐसे बह हाँ उराओं में भोईरी ज्यादा है बट सिर्फ उराओं गलत होगा उराओं के लोग आए हैं उन्होंने जंगल काटा और गाउं बसाया उसे भोईरी कहेंगे खूट-कटी और भोईरी दोनों करते हैं खुट कट्टी में अगर मुंडा के द्वारा गौ बसाया गया जंगल को काट कर तो उसे मुंडारी खुट कट्टी कहेंगे और उसके इस अधिकार को वैसे लोगों को मुंडारी खुट कट्टी दार बोलेंगे ठीक है और उसके पूरे सिस्टम को मुंडारी खुट कट्टी tenancy बोलेंगे, कास्तकार बोलेंगे, कास्तकारी बोलेंगे, इस term को ध्यान रखिएगा, इसको shortcut में हम लोग MKK बोलेंगे, आगे सिर्फ मैं पढ़ाऊंगा तो आपको MKK वर्ड पढ़ाऊंगा, MKK क्या हुआ, मुंदारी खूट कटिदार, मुंदारी खूट कटिदार MKK है, ये किरियर हो गया, भूयर दोनों हो सकते हैं, मुंदारी खूट कटिदार अभी कहा है, खूटी, में लिए खूटी में है, ठीक है, इसके अलावा तमाण के शित्र में, उन सभी शित्रों में ये यह पुरा जो है यह भुयर जो है यह राची में राची के विश्टन कोर्सन में भुयर परब्रा भी चल रहे है तो ऐसा रायत जो इसके अंडर में हो या इसके अंडर में हो रायत रायत के बारे में यह है जो आप पढ़ेंगे section 6 क्लाउस 2 तो आपको रायत की परिभासा दिया हुआ है चुटनाकू टेनेंसी आक्ट में घबडाना बिल्कुल नहीं है बहुत इजी है कोई टफ नहीं है यह मिसकंसेप्सन है कि यह बहुत टफ है ऐसे कुछ नहीं है मैं प्रहा दूँगा आपको असानी से समझने आ जाएगा ठीक है अब हम लोग देखते हैं एक बार पार्ट पार्ट करके स्टार्ट करते है आपको और देता समझनाएगा C&T में मैंने कहा कि 19 चैप्टर है इस 19 चैप्टर में डेफिनेटली पहला जो चैप्टर है जैसा हम लोगों लिए स्ट्रीटी में देखा था इसमें कुछ डेफिनेशन कुछ परिभास आये है वो सब इसके अंतरगत आता है जो कि सिक्षन 1, 2, 3 स्ट्रीटी में भी आपको ध्यान होगा इसमें भी है इसके अलावा चैप्टर नमबर 2 नेक्श्ट जो है यह है क्लास आउफ टेनेट याद रखें मैंने और लैंड अभी आपको नहीं बताया है बाकी लैंडों के बारे में जैसे जैसे वो टर्म आएंगे वैसे वैसे मैं डिल करूँगा सुरू में इस सब डिल करके होश पोज नहीं करना है पढ़ाई सुरू करना है समय बहुत कम है इसके आतरिगत हम लोग पढ़ते हैं चार से लेकर आठ इतने आर्टिकल्स इसको ध्यान से देखिए इसमें जो चार नमबर आर्टिकल्स है वो भी यही है क्या है क्लास आप टेनेट कास्तकारों का वर्ग कास्तकार कौन किराया लगान दे रहे हैं कास्तकार के अंदर में क्या क्या आ रहा है उसको हम देखेंगे कास्तकार कौन ठीक है इसके अंदर में टेनियूर होल्डर टेनियूर होल्डर एक्जर्ट कास्तकार नहीं है भूधारक भूधारक इसके अंदर बताया कि भूधारक कौन है, जिसके पास कोछ जमीन है, उसे लगानों को वहां टेनेंट को वहाँ रखता है, उनसे रिविन्यू लगान वसूल करता है, लगान कलिट करता है, और वह किसको देता है, सरकार को. ठीक है? टेनियर होल्डर को या जमीन कहां से मिलता है वो अपराटर के दोरा सरकार के दोरा जमीन प्राप्थ है और ये जमीन या तो दूसरे टेनियन होल्डर ने उससे दिया है तो भू धारक से ध्याएं टेनेंट में आता है इसके अलावा क्या है रहिएट राइध भी टेनेंट है ठीक है राइध को तीन तरह से बाटा गया है तीन प्रकार के राइध मालेगा है धियाद देंगे राइध तब तक राइध नहीं है जब तक वह और या प्रॉपराइटर के अंडर में हो या या MKK अंडर में हो, MKK क्या हुआ, मुंडारी, खूट, कटिदार के अंडर में हो, यहां रहियत दो प्रकार, किन प्रकार से हैं, पहला क्या है, OR, OR मिस उक्टिपेंसी रहियत, अब इसको आप लोग हिंदी में, क्या बोलते हैं, उसको, अधी भोगी रहियत, अधी, अधी होगी रहियत, ऐसा रहियत, जो मैं बताओंगा, आपको डिल करूँगा, क्या है, दुसरा है, NOR, NOR, मिस, नौन उक्टिपेंसी रहियत, नौन उक्टिपेंसी रहियत, और तिसरा क्या है, क्या, कुलकत्ता, नाइट राइडर, क्यार हो गया, कुलकत्ता, नाइट राइडर, अच्छा ऐसा लही है, क्यार क्या हो गया, एसा रहियत, जिसे खूट कटी का अधिकार प्राप्त है, खूट कटी का अधिकार प्राप्त रहियत, यह इसमें, इसके अलावा इसमें आतना एक है अंडर रहियत अंडर रहियत दर रहियत मुश्किल है बाई दर रहियत आपको समझ में नहें है दर दर भटकना है कि क्या करना है वो चीज है last क्या है last है M.K.K मुंडारी खूट कुट्टी दार मुंदारी, खूट, कट्टी दार ठीक है अब आपको इसको है अब इसको समझना है गबड़ना विरकुल नहीं है बहुत सिंपल है Class of Tenants This is Section 4 Section 4 में है Class of Tenants अब ये होगे आपका Section 5 रईयत के बारे में बोल रहा हूँ तो ये है 6 and 6 KKR साथ नंबर की जर्सी 7 and this one MKK 8 तो ये धारा मैंने आपको बता है 5, 6, 7, 8 Land ये Tenure Holder पर हम लोगों ने चर्चा किया पहले ही Tenure Holder कौन है? किस तरह से वो काम करता है? Tenure Holder अपने Tenure को ट्रांसपर भी कर सकता है Tenure क्या हुआ था? अपने जमीन पर किसी को किराय में रखना और उससे वसूर करना लगान लगान कलिट करना हो सकता है Tenure Holder के पास जो जमीन हो बहुत जमीन हो एक 50 एकड़ जमीन हो तो उस 50 एकड़ जमीन पर तो वो कई Tenant को रख सकता है कई कास्तकारों को रख सकता है और उन सभी कास्तकारों से जो रेंट है वो कलिट करेगा और कलिट करके आपको देदेगा? नहीं आपको ने देगा किसको देगा? लाइंड लॉड के पास जमा करेगा है ना? तो ये Tenure Holder Tenure Holder पहले जमीन दार थें तो अब जमिनदारी नहीं है तो जमिनदारों के बड़ वंसस तो होंगे जिसे अंडर Tenure Holder करता है रईयत देखिए रईयत हुआ है जो लगान देता है खुद खेती करे चाहे उसके परिवार के लोग खेती करे चाहे वो हाइयर करे लेकिन वो लगान देता है यह रईयत जिसे Tenant भी करते है उकमेंसी रईयत अधिब होगी रईयत बड़ा सिम्पल है कोई रईयत है तो उसके पास जमीन है होल्डिंग है या वह रईयत है जिसका जमीन पर अधिकार हो लीगल पोजेशन जा रखना है एसा रईयत जिस पर उसका लीगल पोजेशन होई यह वो रईयत है जिसके नाम से रसीद करता है ऐसे रईयत का रसीद करता है ठीक है किसी भी जमीन पर यह दि इनका कानूनी अधिकार है लीगल पोजेशन है तो वैसे रईयत को हम लो कहेंगे और और क्या हो गया नौन उक्पेंसी हिंदी जो भी हो तो यह नौन उक्पेंसी रईयत कौन होंगे जिनका रसीद नहीं करता है इन्हें पट्टा पर मिला है बाई लीज पर मिला है कुछ दिन कावम चलाइए फिर आपके पास से हम लोग ले लेंगे ठीक है ये अब ये देखे क्या है खूट कट्टी का अधिकार प्राप्त रहियत इडमे से गाउं था उस गाउं को बसाने वाले जो इसके फॉंडर थे जंगल वारा काट कर फॉंडर जो थे ठीक है ये गाउं ये खेट क्या कहलाया खूट कट्टी कहलाया इसके ये कुछ लोग पॉंडर इस पॉंडर के वंसज होंगे जो शुरू में थे उनकी बाद उनका नेक जिनरेशन उसके बाद नेक जिनरेशन ये होंगे बड़ ध्यान रखेंगे कि मुंडा में मुंडारी में ये जो वंसज होंगे वो क्या होंगे मेल लाइन होंगे पुरूष पुरूष वंसज है महिला वंसज को ये नहीं मानते पुरूष वंसज है इसके बाद होंगे ठीक है क्या है रविश एंकर सरके क्लास में जितने students होंगे एक चलिए एक energy level और बढ़ जाता है आपको समझ में आना है पाकी बाते किनारे examination hall में कोशन बनाना है रियर्ड देना है इसके बाद mains की त्यारी भी बची हुई है finally जब तक आप deputy collector या DSP नहीं बनेंगे तब तक मुहीम जारी है अगले बार ये UPSC की तो mail line ठीक है तो इन्होंने खेत किया खूट कटी और ये mail line अब मान ले इस founder परिवार इस founder परिवार खूट का मिनिंग या होता है family परिवार या once सुरुवात का खूट खूटा खूट क्या है खूटा से बना है सुरुवात का खूटा बाड़ दिया starting उसके बाद से कई वंसज आगे चल रहे हैं कई पुढ़ियां आगे चल रही है इसके जो वंसज है इस family के कही कोई अगर member है और उसे खूट कट्टी का अधिकार प्राप्त है खूट कट्टी रहियत कहेंगे तो यह ध्यान रखना ही इन दोनों में बहुत difference है मुंडारी खूट कट्टी दार यह तो मैंने बता दिया था मुंडारी मुंडा चीक है यह खूट कट्टी सिर्फे इसमें मुंडा शब्द नहीं है ठीक है यह मुंडारी नहीं है यह भूईरी भी हो सकता है ये मुंडारी खूट कटीदार शुरुवाती दोर में आये गौओं को बसाया जेंगल काट के उसका परिवार वहां रहने लगा शुरू में चुकी सामुई खेती होता था ये लोग लगान नहीं देते थे ठीक है अब चीजे बदल गई है ये ध्यान रखना है कि पूरे सी एंटी में चुटना को टेनेंसी एक्ट में सभी को लगान देना है पहले वाली बात नहीं है कि भूयरी ये खूट कटीदार लगान नहीं देते थे अब सभी को लगान देना है सिर्फ ताना भगत को छोड़ के तो ये क्लियर होगे आपका अब इसके टर्म को देखिए इसमें मैडाओं को शामिल नहीं है लेकिन आपका मेरी प्रश्ण है कि क्या वीड़ो को अधिकार मिलेगा क्या वीड़ो को मुंडारी खूट कटीदार का अधिकार है या नहीं है फटा-फट टाइप करके बताईगे कहीं कोई कंफ्यूजल इसमें कुछ भी आपको बताना है ठीक है और क्या है मैं और अगे डील करूंगा इसको परशाद नहीं होना है ठीक है नौर नौर कोपंसी रइएत क्या है क्क्र क्या है प्टापट क्क्र तो यादी रहेगा शारुक खान के नाम से इसके आगे हम लोग इसको बढ़ते हैं, जट्ष इसके बाद का जो पार्ट है वो देखते हैं कि हम लोगोंने क्या किया अभी हम लोगोंने छेक्टर 2 देखा अब तर इतना से कितना आर्टिकल देखा 4と 8 अची बात है 4 to 8 देखा 5 जो हम लोगोंने देखा था 5 वो क्या था वो था टेनियर होल्डर यह 5 था भूधारक 5 जो 5 है यह अगला चैप्टर है चैप्टर 3 वापस सुरूश चलेगे अब लो तो यह जो 5 है वो क्या है चैप्टर 3 और इसमें जो धारा हम लोगों को पढ़नी है वो धारा इसके बाद से 9 to 15 9 से 15 सिक्साइंड टेनियर होल्डर में आएगा ठीक है जिसके पास जमीन है वो लगान कास्तकारों को रखता है उससे लगान वसूर करता है और सरकार को देता है ठीक है यह पार्ट हम लोगों ने पढ़ा था इसके बाद वो है ओवार अधी भोगी रखता हम लोगों ने पढ़ा तो यह आपका चेप्टर फोर आएगा और इसके बाद यह सिक्षन सोला से च्छतिस में आजएगा जेश्ट बगल में था यह रखत का एक पार्ट था हम लोगों ने फिर रखत का एक और पार्ट पढ़ा था वो क्या था नौर अगर उक्पेंसी रखत है तो नौर उक्पेंसी रखत है जिसको अधी भोग का अधिकार नहीं है वैसे है तो यह हो गया चैप्टर और यह हो गया सिक्षन मैं भी नहीं लिख रहा हूँ इसके बाद क्या था इसके बाद था केके आर तो जो केके आर था वो भी कुछ होगा ठीक है तो जो केके आर है वो चैप्टर फाइब एन आर्टिकल ज्यादा नहीं सिर्फ एक आर्टिकल 37 तो इसमें जो है और आप नौलेजर की पीछ में केके आ रहे हैं ऐसे ये 38 से 42 डेफिनेटली पांच ये हो गया इसको एक बर आप सब लोग देख लिए ये कुछ नई चीजे नहीं है पिछले पेंज में जो हम लोगों ने पढ़ाता हुई है जो हम लोगों यहां पढ़ा हुई तो है ठीक है पांच इसी पांच को हम लोगों का सेकेंड चेप्टर आ गया है ये अब इसमें हम लोगों को छे सिक्षन है छे में मैं आपको पांच बता दूंगा पांच आपके लिए इंपोर्टेंट है ये इतना इंपोर्टेंट सेक्षन से इसमें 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 हम लोग इतना सेक्षन पढ़ेंगे इसके अंत्रगत वो चीज है ये इंपोर्टेंट है क्योंकि ये खुट कट्टी का अजिकार प्राप्त करने वाला रहियत है आई होप कि आपका केके आर और एम केके किलिर होना चाहिए कितना बार बोलीगा खोट घटी दारिये से ठीक है स्टार्ट करें हम लोग इसको लास्ट में मैं जब पढ़ा लूँगा तो इंपोर्टेंट सेक्संस क्या है आपके एक्जाम के लिए जो मुझे रखता है कि इससे आना चाहिए वैसे 15-20 कोसिस करूँगा सेक्संस आपको हिट बता दूँगा क्या-क्या इससे आने वाला है इतना हो गए आपका इसके बाद हम लोग देखते हैं टेनियर होल्डर को समझने का प्रयास के लिए रटना नहीं है तो बहुत मुश्किल होगी टेनियर होल्डर को हम लोग देखते हैं ठीक है तो एक फॉर्मूला है देखें मैं लगा मैं आप लोग के लिए कुछ करते ही राता हूं आप पॉर्मूला मैंने बनाया है आपके लिए समय में आता तो ठीक है अब बता हुए आपके लगा भूईनी इंक वीभा निशा ठीक है ध्यान रखें कैसे हैं मैं आपको भी इसको हमने बीड़ करें सब्सक्tech करता है और वां मुझे दे देता है तो कि लगान में विर्दी मत किजिए लगान में रूजर के लगान में विर्दी नहीं कैसे गुछा फिरी के लगान में विर्दी मत की एि लैना प्लीजी किमछा। तो बंदोबस्त लॉड काणवाली के समय सुरू हुआ था बंगाल व्यार उडिसा तो बंदोबस्त 1793 में जो बंदोबस्त हुआ है जो मिंदारी बंदोबस्त उस बंदोबस्त के बाद यदि लगान में विर्दी नहीं हुई है तो इसके लगान में विर्दी नहीं हो सकती है बड़ा प्रब्लम है बड़ा फंस गया लोग की इंटेरियूर होल्डर के लगान में बहुत धारक के लगाने विर्धिया नहीं होगा तो कैसे गाम चलेगा तो 1920 में CNT Act में संसोधन किया गया और इसमें एक पॉइंट एड़ कर दिया गया कि नहीं नहीं लगान होना चाहिए तो DC सहब इसमें लगान में विर्धि कर सकते हैं ठीक है लगान में विर्धि यदि लगान के अंतरगा तो 11 लगान में विर्धि इसमें की जा सकती है बट यदि 2021 में इसके लगान में विर्धि हुई है तो अगला लगान में विर्धि कब होगा after 15 years 15 वरसों के बाद इसके लगान में विर्दी होगा it means 36 है न तो 15 वरसों का gap होना चाहिए तो इस very very important 15 years को आप ध्यान रखेगा तो ये लगान में विर्दी section 9 में आ जाएगा और इसे आट किया गया section 9A किसके तहर C&T Amendment 1920 ठीक है कितर 9A जोड़ा गया कि लगान में विर्दी होगा अब अगर हम लोग 15 years को देखिए तो यही मुझे रखता है कि आपका same section 62 भी है कास्तकारों के लगान में विर्दी enhancement in rent of tenant कास्तकारों के लगान में विर्दी section 62 62 में भी है ध्यान रखेंगे इसको एक साथ एक के साथ एक फ्री और वे चलता है मांसून दमा का कि आगे आते हैं भूई भूई मतला भूईयरी इस पेसली भूईयर के लिए जो है वो जब सर्वे किया गया इनके द्वारा जब सर्वे रिपोर्ट दिया गया इनके द्वारा जे रिपोर्ट प्रस्तूत किया गया उसके बाद 1869 में एक एक बना उसका नाम था चोटनाकपूर टेनियूर एक्ट चोटनाकपूर टेनियूर एक्ट चोटनाकपूर टेनियूर एक्ट चिक है टेनियूर कम रखता है क्या भूत रित्ती कुछ होता है टेनियूर मैंने कहा हूँ वह अधिकार टेनियूर होल्डर का वह अधिकार जिसके तहत हुआ टेनेंट को रखता हो उसे वसूल करता हो और हुचाता हूँ ये पूरा अधिकार को टेन्यूर करते हैं छोटनाक को टेन्यूर एक 1869 ठीके इसके रिपोर्ट पर किसके सर्वे के बाद राखल दास हल्दर के सपोर्ट के बाद इसलिए हल्दर इसे हल्दर सर्वे भी करते हैं। इसमें मुखरूप से किसको भूयर। तो यदि कोई भूयर या उस भूयर का परिवार चोटनाकू टेनेंसी टेनियूर एक्ट 1869 के तहत रजिस्टर्ड है। उसमें उसका इंट्री है। इसके बाद कोई भूयर नहीं का सकता अपने आपको कि मैं उसका मेरे खातियानी से खातियानी दूस समय ही बना इसके यहां खड में लाश खातियानी कब बना तो किसी भी भूयर ऐसा जो छटनाकूर टेनियूर एक्ट 1869 के तहर उसका नाम उसके अंद्रगत है। वैसे भूय पर लगान में विर्धी रेंट इन्हास्मेंट नहीं की जा सकते हैं ठीक है आगे आते हैं इसके हम लोग तो यह हम लोगों क्या पढ़ा दस पढ़ा अब इसके बाद है कि क्या टेनियूर होल्डर अपने टेनियूर अपने उस अधिकार का ट्रांसफर कर सकता है जिसको transfer करेगा तो क्या अपने सदिकार को जब transfer करेगा तो उसे landlord के पास उसका registration कराना पड़ेगा उससे निबंधन कराना पड़ेगा जी उससे निबंधन कराना पड़ेगा उसको ध्यान देना है हम लोगों को ठीक है तो इसके बाद मैंने कहा कि उसे निबंधन कराना पड़ेगा राइश्टेशन ऑफ किस चीज़ का transfer of tenure अगर कोई tenure holder माले यह नामक tenure holder है अपना कुछ जमीन है उस जमीन में से कुछ भाग किसी को देना चाहता है अपना अधिकावर का transfer करना चाहता तो वह wa transfer करा सकता है कैसे उसके निबंधन उसके रैश्टेशन के दोरा कहा रैश्टेशन कराएगा इसके लिए वर landlord को inform करेगा लैंग्ड लॉक के इसे 100 इससे अधिक नहीं इसको ध्यान लखेगा तो कोई भी tenure holder अपने tenure का अपने अधिकार का transfer कर सकता है उसे transfer करने के लिए transfer करेगा तो उसका उसका registration करवाना आवसक है निबंधन करवाना आवसक है और निबंधन land out के पास करवाएगा ठीक है इसके लिए उससे निबंधन वो register fee कितना होगा दो परतिशत जो annual लगानों वो दे रहा है उसका दो परतिशत बट वह एक रुपया से 100 रुपय तक ही होना चाहिए 100 रुपय से exit नहीं करना चाहिए ठीक है नॉर्मली landlord उसके इस transfer को accept कर लेते हैं ये उसका विरोध नहीं करते हैं बट यदि वो इसका व मैं नहीं करूंगा कि भी फुजल कर दें कि ट्रांसपर तो ऐसी दशा में तहां जाएंगे इनियुन होल्डर में सभी के तो निदान पूरे हैक्ट में डिसी माहदे के पास है फिर से दिख लें लगान लगा भूईहर पर लगानी लगेगा नी नी बंधन आवशक है इंका कर सकते हैं इंकार कर सकते हैं ठीक है इसके बाद देखते हैं और क्या है इसके बाद मान लिए कि टेनियूर होल्डर है ये टेनियूर होल्डर भू धारक जो है इसके पास एक बड़ा लैंड इस लैंड का ये चाहता है कि कुछ भाग वो किसी को बेंच दे ना इसका इसका औरतवा इसने क्या दे दिया अधिकार दे दिया tenure दे दिया, tenure को divide कर दिया, division of tenure, tenure का यह विभाजन अपने उस अदिकार को बाट दिया और यह वाला पार्ट दे दिया, किसी और को, मानने यह रामू को दे दिया, लाओं को ये पार्ट दे दी दे चीए तो ये tenure को डिभाइट कर दे जहां है अब रामू को क्या इस भाग का लगान देना होगा या नहीं देना होगाστ के क्यों डिना होगा तो रामू कहाई गा को रूब पूरे जमिनवा का लगान देंगे कि जो हमरे हिस्सा में मिला है उसका लगान देंगे तो यह कहेगा कि नहीं जो तुमको हिस्सा में मिला है उसी का तो इसका अर्थुआ कि जो लगान देना पड़ेगा डिस्टिपिशन ओफ लगान वह एक रेशियो में होगा वह एक प्रप इसका tenure का विभाजन और distribution of लगान तो विभाजन क्या निखाता मैंने विभा मतलब विभाजन इसको बाट दिया विभाजन ठीक है इतना उमिद करता हूँ आपका क्लियर होगा इसको इसके बाद देखते हैं अब एक important है वह है section 14 इसके आगे देखें हम लोग section 13 तक हमें पढ़ दिया section 14 देखते हैं वह आता है एक word है resemble annual ठीक है हिंदी बत पुछेगा क्योंकि इसका हिंदी आपको भी बहुत टप होगा अगर आपके पास book है तो मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग section 14 को पढ़िए section 14 को पढ़िए आपको समझा यह क्या लिखा है पुनर ग्रा है धारन उससे दुबारा मिलेगा और उससे वाताली करन और पता नहीं क्या क्या translate करते हैं यह भाई साब लेगे चलिए देखते हैं resemble tenure क्या है माल लीजाए कि एक कोईrale यह ट्रॉल्डर ही है इसने अपना वान ल्लेंड बीको दीया है पट्टा पर या किसी समय क्युश्मय के लिए बीक हो दे दिया ठीक हैоки अपना holding कुछ handle कश भाग एक किसको दिया बीको दियां त 완 तुम खेती आए लगाना हमको दे लिए विय किसी कारण वह संग चला गया परमानेंट उपर चला गया भ मर गयर कि अर्च का और इसके पास कोई वंसज नहीं जो कोई अन्तर की अधिकारी नहीं यह मर गया एक पास उसके पास यह आ ऐ जाएगा इसे कहते हैं 10 द्यान करदेंट हैं एने अपने उस जमीन के अधिकार B को दे दिया परंतु B के मिर्तिव हो गई नावल्द मिर्तिव हो गई मतलब बिना किसी उत्राधिकारी के इसके मिर्तिव हो गई तो वह B का जमीन का जो अधिकार है जो टेनियूर है टेनियूर अधिकार है वह वापस लोटकर B के पास आ जाता है कि यह इसको रोका गया है कि इसको रोका गया विरोध किया गया है इसको इंगिस में काते हैं इसको रोका गया है निशेद किया गया है प्रविट किया गया है कैसे तो अगर वी जब इस जमीन का काम सुरूख किया और वी ने इस जमीन पर मान लिए कि इस जमीन पर जो है वो डैम बना दिया जमीन कुछ समय डैम बन गया तालाब बन गया नहर बन गया इस जमीन के कुछ हिंसे को यह चला गया साइनिक छावनी में साइनिक छावनी के इन सरकार क्या दिन आ गया साइनिक छावने के अंतरकत कुछ सरकारी जमीन साइन सरकार के एक समार करती हैं से एक के लिए बन गया यहां पर खनन कोछ माइनिंग सुरू हो गया यहां यहां पर एक बिल्डिंग का निर्मान हो गया सरकारी बिल्डिंग या गराम प्रमुक का बिल्डिंग का निर्मान हो गया ठीक है यह कोई उद्योग के लिए बिल्डिंग बन गया कुटर उद्योग के लिए बिल्डिंग बन गया यदि यह सब हो गया है वहां कोई प्राथना घर बन गया ठीक है जैर्थान याद होगा व कर रही हैं तो ऐसी दशाम में इसका वापस ट्रांसफर इनके पास नहीं होगा ठीक है इसको रोका गया है यही मैंने आपको बताया 14 में तो यह पूरा खत्म हो गया है पर लोगो देखलें फटापर 10-year holder 10-year holder भूधार क्या हम लोगों ने देखा भूधार कमों देखा कि 9 लगान नहीं देना है बट 9 अमेंडमेंट सब्सक्राइब कर सकता है किसका अपना पावर को टेनियर पावर को ट्रांसफर कर सकता है किसी को भी सकते है फिसी को सब्सक्राइब कर सकते हैं कौन कर सकते हैं लाई लाण्ड़ॉड का है है रेविन्यू ओफिसर है इंकार कर सकते हैं, इंकार होने पर कहा जाएंगे, DC साब के पार जाएंगे, थर्ड, लैंड बड़ा सा है, इसका टेनियूर कुछ भाग अधिकार को बाड़ दिया, और जो लगान लेगा, जिसको दिया, वो लगान पूरे का नहीं देगा, कुछ खास जगा का देगा, इसके पास है, या उसके वनसे उसके पास है, अस्थाई रूप से पर्मानेंट अधिकार, पर्मानेंट टेनियूर, और एक कहा मैंने का, पुना ग्राय है, पुना वापस अपने पास आने का ये चीज है, चली फॉर्मूला, लगा, भूई, नी, इंक, इंक लगाना है, किसको किस को लगाना है, विभा को और नीशा को, इंक लगाना है, चली ठीक है, पंदरा नंबर जो है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके बाद का जो पॉइंट है, वो है, हम लोगों का अगला है, इसके बाद हम लोग बात कर रहे हैं, OC, OR, OR क्या है, occupancy, रहियत, ठीक है, डे बाता है, 16 से लेकर 36 तक इसमें पढ़ना, OR, very first question is, what is OR, OR क्या है, occupancy, रहियत, अभी, क्या बता है, अधी, भोगी, रहियत, पॉसिस, यह तो मन करता है कि C&T का हिंदी अनुबाद मैं कर दू, आसान शब्दों में, पताई यह लिखता है, काल आओधी का ओसान, सिधा लिखता है, समय सिमा के स्वापती, काल आओधी का ओसान, I hope कि 14 section 14 आप पढ़े होंगे, तो 40 section में हिंदी आपको समझ मा आ गयागा, वाताली करन, वाताली करन मुझा है, इनल्मेंट, उसको रोकना, है न, उस समय तक उसको पढ़ती शदीद कर, और क्या हो गया, what is OR, क्या ये रहियत के प्रकार है, जी ये रहियत के प्रकार है, कहां पढ़ा था हम लोगों ने, तो रहियत के तीन प्रकार थे, उसमें हम लोगों ने पढ़ा था, OR के बारे में, ठीक है, और क्या है, बाई, जैसे ही किसी रहियत का, किसी जमीन पर, लीगल राइट होता है, इडमिस सरकार के, पंजी में उसका दर्ज है, नाम का, त्यान में उसका नाम आ गया है, या रसीद दे रहा है, जैसे ही किसी का, लीगल पॉजेशन होता है, वा उस जमीन पर, उसको उखुपाई कर लिया है, अधिकार में कर लिया है, उखुपाई समझते हैं, उससे से बना हुआ, अब उसका legal position कानूरी उप से उसका उसमें दखल होना चाहिए और इसका रसीद कटता है उसे ओवर करते हैं ठीक है इस पूरे चैप्टर में आपको बड़ा interesting year है बारा वर्स बारा वर्स बारा वर्स है इसमें चीजें है तो हम लोग इसको कोशिश करें कल मैं पढ़ा दूँ आपको अलड़ी एक घंटा सदिक हो गया है कल इसको मैं पढ़ायता हूँ एक बार तेरी से हम लोग रिकाप करने तो हम लोग ने क्या पढ़ा cnt act 1908 चुप नापकू टेनेंसी एक्ट के बारे में यह बंगाल बंगाल एक्ट 6 जो था 1908 का 6 उसके तहट यह बनाया है और यह किसने बनाया लॉड मिंटो सेकेंड के समय यह बना हुआ है उन्होंने इंडियन कॉंसिल एक जो थ नकाटा भी कहते हैं इसका जो फादर है जिसने बनाया है उसका नाम था हॉफमेन हॉफमेन के बाहने में मैं आपको कुछ जानकारिया दी है ठीक है और उसको सयोग करने वाले लिश्टर थे और होस्ट थे इस एक्ट को बनाने की पीछे जो में विद्रो है वाह उर्गुर देश है लैंडलोड इसका मुक्रुद देश है यह दो है मैंने का था यह एक्ट दो पार्टी इस एक तरफ लैंडलोड जमिंदार उस समय के और कास्तकार इन दोनों के आपसी संबंदों को इसमें डिल किया गया है किसके दूब रिंट लगान के माध्यम से कास्त के माध्यम से तो यह इसको यह एक्ट जो है वो यह और यह और इसको संसोधित करता है आप उसे जरूर पढ़ेंगी जितना पढ़ाया है उसे आप पढ़ लें समझना है रटना नहीं है जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे कई टर्म मिलेगा चाहे हो कोई कोरकर हो जो भी आपके भूमी के प्रकार हो उससाब हम लोग पढ़ना पढ़ कर लेंगे चली आपको समझ में आया होगा आई हो थैंक यू गूड़नाइट जैहिं